Hello friends, welcome to your own channel how to. तो आज मैं आपके सामने एक स्टोरी, एक रियल स्टोरी लेके आई हूँ, जो सुन के आप खुद ऐसे हो जाओगे कि आप कुछ भी कर सकते हो। आपको किसी पे डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? और आपका ये जो माइंडसेट है, और बहुत लोगों का ये माइंडसेट है कि नहीं, हमें इंग्लिश आनी चाहिए, हमारी थोड़ी इन्फ्लुएंसी होनी चाहिए इंग्लिश में, तभी हमारी कोई वैल्यू करेगा या तभी हम कोई कॉरपोरेट सेक्टर या कोई इंडस्ट्री में जा सकते, वरना अगर हमें इंग्लिश नहीं आएगी तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। ये बहुत लोगों का माइंडसेट है। अच्छी बात है, ये होना चाहिए जिससे आप सीख सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि आप इसी के पीछे पड़ जाओ और आप में जो हकीकत में जो आप में जो काबिलियत है ना, आप उसको छोड़ के बस आप उसके पीछे पड़ जाओ। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप वो सीखो, अच्छी बात है, लेकिन साथ ही में आपकी जो काबिलियत है आपको वो सीखना चाहिए, उस पर फोकस करना चाहिए और उसी पे वर्क करना चाहिए। तो आज मैं आपके सामने एक ऐसी स्टोरी लेके आ रही हूँ जिसको इंग्लिश नहीं आती थी, बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था और आज, आज वो इंडिया के top brands, top technology brand Paytm का आज वो मालिक है, जिसने कुछ दो मिलियन डॉलर या इतनी, इतने कम पैसों में नहीं बोल सकते, लेकिन इतनी छोटी कंपनी जो उसने बनाई है और आज वो जाके सौ मिलियन से भी ऊपर रुपए की वो आज कंपनी कहलाती है। वर्ल्ड में बेस्ट स्टार्टअप में ये आता है। तो आपको भी इससे सीखना चाहिए कि आजकल सिर्फ एक या दो स्किल्स नहीं आने से कुछ नहीं होता है। जो आप में है काबिलियत, आप उसको प्रूव करो और लोगों को बताओ कि हमें ये आता है, आपको हमसे ये सीखना चाहिए। और हमारा जो स्टार्टअप है वो कोई बेसिक सा सिंपल नहीं है, मतलब नहीं है, बहुत ही अच्छा स्टार्टअप है और आपको इससे सीखना चाहिए। तो ये लड़का भी एक वही एग्जाम्पल सेट किया है और आपको वो देखना चाहिए। तो हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा। मैं, मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आप में, आप में वो जग जाएगी, वो चिंगारी जग जाएगी कि आप कुछ भी कर सकते हो। तो ये लड़का स्मॉल टाउन से, अलीगढ़ से आया है और आज इंडिया का top trusted brand, technology brand का एम्बेसडर, आई मीन सीईओ है। तो आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ये कौन है। ये vijayshekharsharma है, जो बहुत ही स्मॉल टाउन से आया है और जिसके पास सेकंड हैंड टेक मैगजीन्स खरीदने के भी पैसे नहीं हुआ करते थे, और आज वो इंडिया का सबसे बड़ा टॉप ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी ब्रांड का वो मालिक है। बहुत ही छोटी कंपनी जो आज बहुत ही बड़ी हो चुकी है, उसका ये मालिक है और उसने ही ये पूरी पूरी कंपनी उसने बनाई है। अब हम आपको बताते हैं इसके कुछ पॉइंट्स जिससे सुन के आप हैरान हो जाओगे। सबसे पहले उस, वो इंग्लिश में अच्छा नहीं था, उसकी वो इंग्लिश समझ ही नहीं पाता था कि सामने वाला क्या बोल रहा है। जब जब वो आईआईटी की क्लास में बैठता था तो उसे समझ नहीं आता था कि टीचर्स क्या बोल रही है और उसी की वजह से वो एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दे पाया। जो अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं वो सीखने के लिए वो क्लास में नहीं बैठ पाया क्योंकि उसे समझ ही नहीं आता था कि टीचर्स क्या बोल रही है। लेकिन उसे समझने के लिए उसको दो मटेरियल चाहिए होता था, उसे हिंदी भी चाहिए होता था, इंग्लिश भी चाहिए होता था। वो हिंदी से समझता था, उसके बाद इंग्लिश में वो कन्वर्ट करता था कि हाँ ये ऐसा बोलना चाह रहे हैं। मतलब उसने इतनी मेहनत की है हिंदी, क्योंकि उसे इंग्लिश नहीं आती थी, क्योंकि उसे समझता नहीं था उस वजह से। अब आगे बात करते हैं कि वो स्कूल में टॉपर हुआ करता था और कॉलेज में एक बैक बेंचर। ये जो विजय शेखर है ना, ये दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पढ़े हुए, जिन्होंने अपनी 19, जब वो 19 के थे तभी वो दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से पास आउट हो गए थे। नॉर्मली 21 के जब आप होते हो तब आपका कोई कॉलेज या कोई बैचलर कोर्स कंप्लीट होता है और इन्होंने बड़ी मुश्किल से ये चीज़ें, मतलब कॉलेज में जब आपको इंग्लिश में समझा जाता है तो बहुत ही मुश्किल से इन्होंने समझा है। ये बहुत ज़्यादा टाइम अपना कंप्यूटर रूम में बैठ के स्पेंड किया करते थे, वहाँ पे वो इंटरनेट पे ब्राउज़ करते थे, सबकी मीनिंग समझते थे और मन में एक ड्रीम था कि हाँ कुछ करना है, आगे एक स्टार्टअप करना है और कुछ ऐसा लाना है जो दुनिया वाले देखते रह जाए और जिससे खुद की कंट्री आगे भी बढ़े। बस एक ही ये ड्रीम था उनके मन में। उसके बाद उन्होंने कॉलेज में एक स्टार्टअप किया, उन्होंने एक एक्स एस कम्युनिकेशन करके उनकी एक फर्स्ट कंपनी बनाई जो इनका मतलब एक तरह से जिसमें बहुत ज़्यादा वो एक्साइटेड थे, बहुत ही यंग थे, ब्राइट स्टूडेंट थे और इंजीनियरिंग ये कर रहे थे। और तब उन्होंने एक एक्स एस कम्युनिकेशन करके कंपनी बिल्ड की थी, एक स्टार्टअप था उनका और उसका काम क्या था, कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। मतलब बहुत सारी कंपनीज होती है या जो भी होता है वो अपना उनका जो कंटेंट होता है, उनका जो सोशल मीडिया का पेज होता है उस पर बहुत सारा कंटेंट, मतलब सब बताना पड़ता है कि हम क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, ये हमने नया किया, ये सब। तो ये काम इसकी कंपनी मतलब विजय शेखर की कंपनी ये काम करती थी कि लोगों का कंटेंट लिख के देती थी और तभी इन्होंने सारा कोड खुद से सीखा है और खुद से इन्होंने अपनी जो कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम उन्होंने खुद से डिज़ाइन किया है और बहुत सारी बड़ी बड़ी पब्लिकेशन इनकी कंपनी को हायर करती है इंक्लूडिंग द इंडियन एक्सप्रेस. ये एक एग्जाम्पल दिया और और भी बहुत सारी ऐसी पब्लिकेशंस है जो एक्स एस कम्युनिकेशन विजय शेखर की कंपनी को हायर करती है। एक समय ऐसा भी था जब इनके पास फंड नहीं हुआ करता था और कोई इनको फंड दे भी नहीं सकता, क्योंकि ये एक मिडिल क्लास फैमिली था। सपोज आप कोई भी मिडिल क्लास फैमिली हो जिसका अच्छा बैकग्राउंड नहीं है, मतलब पैसे चुकाने जैसा, और तब आप किसी से पैसे मांगो और वो भी ज़्यादा पैसे, तो सामने वाला भी हिचकिचाएगा, यार मैं इसको कैसे दूँ, क्या ये चुका पाएगा मेरे को। तो तब ये एक 197 ये ट्राई कर रहे थे और उसी समय इनका 8 लाख का लोन था। उस समय 2010-2011 के टाइम पे, तब 8 लाख भी एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए, और उस 8 लाख पे उनको 24% इंटरेस्ट देना पड़ा। और उसी के साथ बहुत सारे उनके अनपेबल डेट थे, मतलब बहुत सारे डेट उन्होंने ले रखे थे, तो उसको पे करने के लिए उन्होंने बहुत सारी छोटी मोटी जॉब की, अलग-अलग जगह पे जॉब की, जहाँ से वो पैसा इकट्ठा कर सके, वो डेट वो पैसा फिर से चुका सके। और साथ में उनको लैंड कनेक्शन चाहिए था और वो फिर साथ में गेस्ट लेक्चर करते थे ताकि उनको थोड़ा-थोड़ा सब जगह से पैसा मिले, वो इकट्ठा करे और अपने स्टार्टअप में लगाए। और एट लास्ट उन्होंने पेटीएम अ बिग बेट, मतलब उस पे पेटीएम उन्होंने बनाया और बहुत सारा पैसा उस पे लगाया। रिस्क था ये स्टार्टअप, सारे स्टार्टअप्स मतलब ऐसे नहीं होते कि आप कर रहे हो मतलब आप सक्सेसफुली हो, नहीं होता है ऐसा। तो उन्होंने लगाया, एक तरह से आप समझ सकते हो कि यार सट्टा जैसा समझ लो, अगर हम हमारा स्टार्टअप सक्सेसफुल हुआ तो हुआ, वरना नहीं हुआ। तो जब बहुत सारी टेलो, टेलीकॉम कंपनीज है जो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार रही थी 2010 में, तब विजय के जो इन्वेस्टर्स थे, क्योंकि वो पैसा लगा रहे थे इन्वेस्टर्स से, वो भी कॉन्फिडेंट नहीं थे कि यार ये, क्योंकि पेटीएम एकदम नया था, मतलब एकदम नया था और जहाँ पर कैसा था कि सारा आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करो, और उस टाइम लोग ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे विश्वास नहीं करते थे क्योंकि सब कैश टू कैश होता था। तो एकदम नई चीज़ लाना और वो भी इतनी न्यू, और लोगों का माइंडसेट को चेंज करना बहुत ही बड़ी चीज़ है जो इन्होंने की है।
तो सब बहुत अनकॉन्फिडेंट थे मतलब कि यार कैसे होगा, हमारा पैसा कहीं डूब तो नहीं जाएगा। तो ये आइडिया जो पेटीएम वो लेके आए और उन्होंने पर्सनली खुद डॉलर टू मिलियन उन्होंने अपना स्टेक, इतना स्टेक उन्होंने लगाया और फाइनली उन्होंने अपनी ब्रांड पेटीएम को लॉन्च किया। और आगे का आपको पता ही है कि कितना पेटीएम चला है, तब से लेके आज तक पेटीएम चल रहा है और इसकी जैसे बहुत सारी चीज़ें आई है। लेकिन पेटीएम एक स्टार्टअप है जो बहुत ही फेमस स्टार्टअप है और आपको इससे ये सीख मिलती है कि कुछ भी हो, आपकी जो काबिलियत है वो आपको दिखानी चाहिए, भले ही आप एक मिडिल क्लास फैमिली और भले ही आपको इंग्लिश नहीं आती हो, आपके पास कम पैसे हो, ये सब चीज़ों पे आप नहीं फोकस कर सकते हो। आपकी फोकस हो गया आपकी काबिलियत पे, जो आपको आता है वो लोगों को दिखाओ और और उस काबिलियत से एक अपना खुद का स्टार्टअप लाओ और उसे अच्छे से बिल्ड करो और तब लोग देखेंगे कि हाँ आप भी कुछ कर सकते हो। अब हम आपको पेटीएम के बारे में फोर्ब्स की क्या राय है, उन वो क्या बोल रहे हैं वो हम आपको बताएंगे। One of the biggest beneficiary of India 2016 में जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था, क्योंकि तब कैसा था कि जब लोगों के हाथ में पैसा नहीं था, कैश नहीं था, उस टाइम क्या चीज़ें थी कि सब लोग बैंक ट्रांसफ़र ही कर रहे, मतलब यहाँ से पैसा वहाँ डाल रहे, क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं था। और उस डीमोनेटाइजेशन से इस कंपनी को इतना मुनाफा हुआ है जिसकी कोई हद नहीं है। पेटीएम में उस समय 400 मिलियन यूजर्स थे और 25 मिलियन ट्रांजैक्शन डेली के होते, तो आप समझ सकते हो कि वो कंपनी कहाँ पे स्टैंड करती है और लोगों को जो ट्रस्ट है वो कितना ज़्यादा था पेटीएम पे। और साथ ही में जो शर्मा, मतलब आई I mean mean, जो इनकी कंपनी है, 2018 में वॉरेन बफेट बर्कशायर हैथवे ने 300 मिलियन डॉलर पेटीएम में इन्वेस्ट किया। तो आप समझ सकते हो इतने बड़े लोग भी पेटीएम पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो भी डॉलर थ्री हंड्रेड मिलियन। एक समय था जब उनको पैसे, उनके पास पैसे नहीं हुआ करते तो उनको इन्वेस्टर ढूंढने थे कि कौन इन्वेस्ट करे, और आज इतने बड़े-बड़े लोग इस कंपनी पे इन्वेस्ट करें क्योंकि कुछ है तभी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। और भी ऐसी चीज़ें हैं जो फोर्ब्स बताना चाहते हैं। इस यहाँ पर सिर्फ एक पेटीएम ही नहीं ओपन किया उन्होंने, और भी नई नई चीज़ें साथ में लेके आए। उन्होंने पेटीएम मॉल, एक ई Commerce बिजनेस स्टार्ट कर दिया जहाँ पे आप खरीद सकते हो, बेच सकते हो, बेच नहीं सकते मतलब कुछ भी चीज़ आप खरीद बेच सकते हो। और उसी के साथ उन्होंने पेटीएम पेमेंट बैंक भी स्टार्ट किया है।
इन्होंने साथ ही में दूसरी कंपनी में भी, दूसरे स्टार्टअप्स में भी इन्वेस्ट किया है, जो इन्हें लगता है कि आगे जाके वो बहुत ही अच्छा कुछ कर सकते हैं। एड टेक आउटफिट अनअकैडमी और उसी के साथ कोवर्किंग स्पेस प्रोवाइडर इनोवेट, मतलब नए नए स्टार्टअप्स में भी ये उनको सपोर्ट कर रहे हैं और उनमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब जो करंट न्यूज़ मैं आपको बताने वाली हूँ, पेटीएम के और भी नए नए प्लान्स हैं और जैसे कि उन्होंने इक्विटी मार्केट में भी एंटर कर लिया है, मतलब लोग पेटीएम में भी शेयर्स को खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। और पेटीएम ने टेन थाउजेंड करोड़ इन्वेस्ट किया है अपना जो फाइनेंशियल सर्विसेज को एक्सपांड करने के लिए। उसी के साथ last year one billion USD dollar, मतलब लोग बड़ी बड़ी कंपनीज ने इसको फंड दिया है पेटीएम को, US based asset management firm T Rowe Price और जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स है जैसे कि सॉफ्ट बैंक, अलीबाबा, ये सबने भी पेटीएम को पैसे दिए हैं ताकि वो अपने उनके उनको फंड्स दिए और वो अपने expansion करे, उसके जो प्लान्स है उनको एक्सपांड करे और भी ज़्यादा अर्न करे। तो ये थी पेटीएम की कहानी और उसके ओनर की कहानी कि वो कहाँ पर था और आज कहाँ पर है, उसकी जो मेहनत है वो रंग लेके आई है। और ऐसे आप भी कर सकते हो और आप भी अपना एक स्टार्टअप खोल सकते हो, भले ही आपके साथ कोई नहीं है, पर आपको अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए और आप कुछ भी कर सकते हो। तो ये थी पेटीएम की कहानी। और भी हम ऐसी न्यू रियल स्टोरीज लेकर आएंगे, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा by subscribing our channel, like, share and comment. Thank you.